जय हिंद साथियों, आप सभी का फिर से स्वागत है namo abc academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो अभी हमने दोपहर में जो क्लास ली थी उसमें इंटरनेट चैप्टर शुरू किया था और हमने उसको मैक्सिमम कवर अप कर लिया है। उसी के आगे से अब कंटिन्यू करते हैं, तो सभी लोग लाइव आ जाइए, इस क्लास को हम कंटिन्यू करते हैं। चलिए, तो मुझे पता है कि एग्जाम की डेट जैसे जैसे पास आ रही है, तैयारी में आपाधापी हो रही होगी, घबराहट हो रही होगी, अंदर ही अंदर ये रेंज होगा कि किसी ना किसी प्रकार से आप जो है कैसे एग्जाम को क्वालिफाई करें, क्या पढ़ें, क्या छोड़ें, अंतिम समय में क्या पढ़ें। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको परेशान कर रही होंगी। लेकिन दोस्तों एक बात हमेशा याद रखना, ये एग्जाम का अभी तैयारी का अंतिम समय चल रहा है और मुझे लगता है ये सबसे अच्छा समय है आपसे ये बात कहने का। यदि आपने ईमानदारी से तैयारी की है ना, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, जहां तक मुझे लगता है। और कई बार ऐसा होता है कि ईमानदारी से तैयारी करने के बाद भी एग्जाम हॉल की कुछ गलतियां सिलेक्शन होने से रोक देती हैं। उन पर भी हम डिस्कस करेंगे कि एग्जाम हॉल में गलतियां ना करें, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, या पहले से उसके लिए कैसे आप एक रणनीति बना लें ताकि बहुत कम गलतियां हों या बिल्कुल भी ना हो। ठीक है। और दूसरी चीज ये है कि अब तक आपने जो भी मेहनत की है ये आपका कर्म है। एग्जाम हॉल के बाहर निकलते ही आपको छोड़ देना है समय के ऊपर चीजों को, बहुत ज्यादा हावी नहीं होने देना है अपने ऊपर। क्या होता है कि मैंने देखा है बहुत सारे स्टूडेंट एक समय एग्जाम देने के बाद अवसाद में चले जाते हैं कि नहीं हो पाया, मेहनत की थी, फला ढिमका चीजें होती हैं। उस चीज़ से थोड़ा सा अपने आप को बचाना है। हम मेच्योर लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार लोग हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि दुनिया के 10% सबसे ब्रिलियंट माइंड है जो P S C S exam की तैयारी कर रहे हैं। तो हम ऐसी भावनाओं में नहीं बहते हैं, मेहनत से तैयारी करते हैं, शांति से एग्जाम देते हैं, सिलेक्शन नहीं भी होता है तो फिर से तैयारी में लग जाते हैं। ठीक है, कुछ लाइनें हैं जो काफी मुझे पसंद आई, आज मैं कुछ लाइनें पढ़ रहा था, मैंने सोचा आप लोगों को सुनाऊंगा। कुछ ऐसा लिखा कि राह तहा, कुछ ऐसा लिखा है कि राह जहां तक जाएगी राहगीर वहां तक जाएगा, क्यों पूछते हो तुम दरिया से कि नीर कहां तक जाएगा। अरे खींच धनु की डोर निसाधा साधो अपनी मंजिल पर, कि खींच धनु की डोर निशाना साधो अपनी मंजिल पर, बाकी बाद में देखेंगे कि तीर कहां तक जाएगा। तो आपको तो बस निशाना साधना है, पूरी मेहनत से खींचना है और तीर को छोड़ देना है। उसके बाद तीर को जहां जाना होगा वो जाएगा, उसे किस्मत के भरोसे छोड़ देना। मेहनत के बाद ऋग्वेद, अथर्ववेद हम पढ़ते हैं तो अथर्ववेद में कहा जाता है कि कृतम में दक्षिणे हस्ते जयो में सव्यवाहितः।
अर्थात आपका कर्म आपके दाएँ हाथ में है तो भाग्य बाएँ हाथ से आपका साथ देगा ही देगा। तो कर्म प्रधान है दोस्तों, भाग्य जो है वो देखा जाएगा। यदि ईमानदारी से मेहनत की है तो ये आपका पूरा चांस है कि आप सेलेक्ट हो जाएँगे। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं, सभी लोग आ जाइए। चलिए कल्लू दादा, बहुत बढ़िया, राधे राधे, अंकित पाल जी, Radhe Radhe, good evening Rama, comedians voice, hello. चलिए तो हमने इंटरनेट के बारे में पढ़ रहे थे, अब हम चर्चा करेंगे इंटरनेट से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली के ऊपर। पहला शब्द आता है ब्राउजर। पहला शब्द आया है ब्राउजर। हम सब जानते हैं कि वेब ब्राउजर का आप यूज करते हैं। तो एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से यूजर सूचनाओं को प्राप्त करने के लिए इंटरनेट में प्रवेश करता है। जैसे आप क्या खोलोगे कुछ सूचना प्राप्त करने के लिए, मोबाइल उठाओगे और सीधा क्रोम खोलोगे, तो यहाँ पर क्रोम क्या है, एक ब्राउजर। या आप क्या खोलोगे, ओपेरा मिनी खोलोगे, या फिर आप यूसी ब्राउजर खोलोगे। तो ये सब ब्राउजर के एग्जाम्पल होते हैं जहाँ से आप इंटरनेट में प्रवेश करते हो। दूसरा आता है वेब सर्वर। तो यह प्रोग्राम वेब ब्राउजर के द्वारा संस्थानों को प्राप्त करने के लिए यूजर द्वारा दिए गए अनुरोध को पूरा करता है। मतलब प्रोग्राम वेब ब्राउजर के द्वारा जो संसाधन है जो आप प्राप्त करना चाहते हो, तो उसके लिए यूजर द्वारा आपसे जो भी अनुरोध किया जाता है उसको पूरा करता है, इसे हम वेब सर्वर कहते हैं। ठीक है, जिस भी सर्वर पर आप हो उसे वेब सर्वर कहेंगे। तीसरी चीज आती है ऑनलाइन। तो यहाँ पर कहा जाता है कि जब भी आप ऐसे वेब ब्राउजर आपने खोला, क्रोम खोला और आप उस पर चीजों को सर्फिंग कर रहे हो या चीजों को लेकर आप कुछ स्क्रॉल कर रहे हो, देख रहे हो, तो आप उस कंडीशन में ऑनलाइन हो, डेटा चालू है और आप उसका यूज कर रहे हो, तो ऐसी कंडीशन को कहा जाता है ऑनलाइन। मतलब जब यूजर इंटरनेट पर जानकारी व सेवाओं का अध्ययन करता है तब कहा जाता है कि यूजर ऑनलाइन है। देन आता है होम पेज। जब भी आप किसी साइट को शुरू करते हो और शुरू करने के बाद क्लिक करते हो तो जो पहला पेज खुलता है उस पहले पेज को कहा जाता है होम पेज या गृह पेज, ऐसे याद रख लेना। तो किसी भी साइट का शुरुआती प्रदर्शित पेज है जिसमें सूचनाएँ हाइपरलिंक के द्वारा जोड़ी जाती है। मतलब हाइपरलिंक का अर्थ है कि उस सूचना पर आप क्लिक करते ही उसके अंदर और सूचनाओं में प्रवेश कर जाते हो। ऑफलाइन, जैसे ही आप इंटरनेट बंद कर देते हो अपने मोबाइल का या उस वेब पेज से हट जाते हो, वेब ब्राउजर को बंद कर देते हो, तो हम कहते हैं कि आप ऑफलाइन हो गए। सर्फिंग क्या होता है? तो यहाँ पर जब भी हम क्या करते हैं कि इंटरनेट के जो नेटवर्क में जो आप सूचनाएँ खोज रहे होते हो, तो खोजने के दौरान की जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को सर्फिंग कहा जाता है दोस्तों। इसको याद रखिएगा। I hope आपको चीजें समझ में आती जा रही होंगी। इंटरनेट से संबंधित कौन-कौन से संगठन हैं, एक नजर मान लीजिए हल्की फुल्की। सबसे पहले याद रखिए कि इंटरनेट से संबंधित एक संस्था है ई आई ई टी एफ, मतलब इंटरनेट इंजीनियरिंग टास्क फोर्स। इसकी स्थापना हुई थी जनवरी चौदह है।
उन्नीस सौ छियासी में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ़ अमेरिका में। इसी के द्वारा जो इंटरनेट के पैरामीटर्स होते हैं, मानक होते हैं, जिन नियम कानूनों के माध्यम से हम इसको रन करते हैं, वो ये निर्धारित करती है। दूसरा है आईएसओसी तो इंटरनेट सोसाइटी, एसओसी मतलब सोसाइटी। इंटरनेट सोसाइटी 11 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को स्थापित हुई थी और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ़ अमेरिका में इसका मुख्यालय है। इसका काम क्या है तो विंट सर्फ और बॉब काहन इसके संस्थापक हैं। इन्होंने कहा था कि इंटरनेट हर व्यक्ति के लिए है, तो दुनिया में इंटरनेट की जागरूकता बढ़ाने का काम इसके द्वारा होता है। बहुत खूब, thank you. बिल्कुल सर, धन्यवाद। जो लाइन मैं बोलता हूँ वो रियल से बहुत रिलेटेबल लग, रियल से बहुत रिलेटेबल लगती है। बेशक रिलेटेबल लाइन ही बोलता हूँ और यकीन मानिए कि ये जीवन में कहीं ना कहीं हमारे ऊपर जो हमारे साथ घटनाएँ घटती हैं उनसे इंस्पायर होकर ही लाइन लिखी जाती है, इसीलिए तो ये रिलेटेबल लगती है। खैर, अगला है इंटरनेट आर्किटेक्चर बोर्ड आईएबी। ये 1992 में स्थापित हुआ था दोस्तों, और इंटरनेट के लिए आवश्यक तकनीकी और इंजीनियरिंग विकास जो है इसका प्रमुख योगदान रहा है। तो IAB internet architecture board 1992। Then आता है डब्ल्यू थ्री सी, मतलब वर्ल्ड वाइड वेब, तो तीन डब्ल्यू है और एक सी है, तो वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम जो है एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को स्थापित हुआ था। टिम बर्नर्स ली के द्वारा इसकी स्थापना हुई थी और वर्ल्ड वाइड वेब के प्रयोग के लिए अंतरराष्ट्रीय मानकों का निर्धारण किया जाता है इसके द्वारा, पॉइंट याद रखेंगे। Then अगला है internet corporation for assigned names and numbers ICANN, internet corporation for assigned names and numbers ICANN क्या है? तो सितंबर 18 में उन्नीस में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ़ अमेरिका में इसका स्थापना होती है। इसका नाम है, इसका काम है आईपी एड्रेस और जो डोमेन नेम प्रदान किए जाते हैं। जैसे मैं अपनी वेबसाइट बनाता हूं तो मुझे उसके लिए डोमेन नेम परचेज करना पड़ता है ताकि उस नाम की कोई दूसरी वेबसाइट ना बने या कोई मुझे कॉपी ना करे। तो डोमेन नेम परचेज कराकर मैं मेरे नाम पर रजिस्टर करा सकता हूं। जैसे namo abc अपने आप में एक डोमेन नेम है ताकि और कोई इस नाम को यूज ना कर सके। तो ऐसे मानकों का निर्धारण करना इसका महत्वपूर्ण काम है। I can करके है internet corporation for assigned names and numbers. Then है यूएन, तो world summit on the information society और working group of internet governance और internet government forum, governance forum, ये सब यूनाइटेड नेशन द्वारा शुरू किए गए कुछ प्रोग्राम हैं, कुछ संस्थाएँ ऐसी हैं जो कि इंटरनेट को कंट्रोल करने का काम करती है या फिर इंटरनेट को ढंग से संचालित करने के लिए कुछ सुझाव दिशा निर्देश देती है।
एक शब्द यहाँ पर आया है, तभी तो सर बोलते हैं हमारे लिए उपयोगी हैं जो बातें। बिल्कुल सही बात है अनिकेत पाल जी। अगला है इंट्रानेट, एक्स्ट्रानेट और इरनेट, ये तीन चीजों को समझ लो, बड़े ध्यान से सुनना। पहला शब्द आया है दोस्तों इंट्रानेट। तो इंट्रानेट का अर्थ होता है कि कंप्यूटरों का निजी नेटवर्क। इंट्रा मतलब इंट्रा का अर्थ ही होता है अंदर की बात। कंप्यूटर का जो खुद का एक निजी नेटवर्क होता है ना, वो इंटरनेट प्रोटोकॉल तकनीकी का उपयोग करके बनाया जाता है, उसको इंट्रानेट कहते हैं। इंट्रानेट के द्वारा कोई संस्था अपनी सूचनाओं का अपने कर्मचारियों के बीच सुरक्षित रूप से आदान प्रदान कर सकती है। मतलब ये एक प्रकार से क्लाउड मेमोरी में उस तरीके से नहीं जाता है जैसे सामान्य सूचनाएँ जाती है। किसी कंपनी का एक खुद का एक छोटा सा नेटवर्क इंट्रानेट कहलाएगा, अंदर का नेटवर्क। ये लोकल नेटवर्क जो होता है, लोकल एरिया नेटवर्क, लैन से तैयार किए जाने वाला सिस्टम होता है, ठीक है। दूसरा है इरनेट। तो इर का मतलब क्या होता है? एजुकेशन एंड रिसर्च। ई और आर, ई से एजुकेशन, are से रिसर्च। एजुकेशन और रिसर्च के लिए जो नेटवर्क बनाया जाता है वो इरनेट है, जिसकी स्थापना 1986 में हुई थी और देश के मुख्य शैक्षणिक संस्थान अनुसंधान जो केंद्र हैं इनको इसके द्वारा जोड़ा जाता है। तो इरनेट मतलब education and research network. Clear हो गई बात। अगला है एक्स्ट्रानेट, मतलब इंट्रानेट कंपनी के आंतरिक बिजनेस के लिए काम आता है, लेकिन इसका उपयोग केवल उसी कंपनी के कर्मचारी कर सकते हैं और यह इंटरनेट पर उपलब्ध नहीं होता है। अगर उसे यूजर नेम और पासवर्ड देकर एक सिस्टम के जरिए इंटरनेट से जोड़ा जाए तो एक्स्ट्रानेट बन जाता है। तो याद रखना है कि इंट्रानेट का ही एक और कदम, अगला ही कदम, एक और गोपनीय चीज क्या हो जाती है, एक्स्ट्रानेट हो जाती है। आगे बढ़ते हैं प्रिय साथियों, भारत में इंटरनेट थोड़ा सा देख लीजिए कि भारत में इंटरनेट की शुरुआत कैसे कैसे होती है। तो सबसे पहले भारत में जो है मैंने बताया था कि 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को विदेश संचार निगम लिमिटेड अर्थात बीएसएनएल के द्वारा पहली बार इंटरनेट सेवा शुरू की गई थी। कब की गई थी इंटरनेट सेवा शुरू? 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को। देन क्या है कि दूसरी जो इंटरनेट प्रदाता कंपनी है उसका नाम पूछ लिया जाए कि भारत में उस दूसरी कंपनी का नाम बताइए जो इंटरनेट प्रोवाइड करती है, तो याद रखेंगे इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ अंठानवे में, ठीक है, और ये है बीएसएनएल। बीएसएन मतलब भारत संचार निगम लिमिटेड। ये बीएसएन अलग है, बीएसएनएल ये विदेश संचार निगम लिमिटेड है, ये वीएसएनएल है जो कि भारत संचार निगम लिमिटेड के नाम से जानती है। नवंबर 1998 में इसकी शुरुआत होती है। भारत में पहली फ्री ईमेल सेवा कौन सी है, प्रश्न पूछा जाए तो याद रखेंगे कि भारत की पहली फ्री ईमेल सेवा है हॉटमेल। मतलब जो हॉटमेल है इसको किसने शुरू किया था, इसके जनक कौन है, तो सबीर भाटिया। पहली जो है ईमेल सेवा हॉटमेल है और इसको शुरू किया था सबीर भाटिया के द्वारा। ये क्वेश्चन बन सकता है। नई दिल्ली स्थित नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर एनआईसी भारत में इंटरनेट कनेक्शन प्रयोग करने वाला पहला संस्थान था। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। अरे यहीं से तो पीएससी क्वेश्चन फेंक के मारता है और इतने सरल सरल तो क्वेश्चन बस याद कर लो, एक बार इनको समझ लो कि आखिर इनमें क्या है, इजीली आपको समझ में आ जाएँगे। अगला है कि भारत की नई इंटरनेट नीति जो है उसका डेटा इन इंटरनेट डोमेन है, ये पॉइंट याद रखिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ, फालतू पॉइंट ज्यादा याद मत रखना। एक शब्द आया है इरनेट, अभी हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, इसको एक बार समझ लो। मैंने आपको बताया था कि इरनेट क्या है, 1986 में स्थापित हुआ था, 1986 में। और इरनेट का महत्वपूर्ण काम क्या है, तो एजुकेशन एंड रिसर्च नेटवर्क है, इसका संक्षिप्त रूप है जो देश की मुख्य शिक्षण संस्था अनुसंधान अनुसंधान केंद्रों को जोड़ता है। दूसरा है इन्फ्लिबनेट। इन्फ्लिबनेट मतलब यह है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी जो है, तो यूजीसी द्वारा शुरू किया गया विश्वविद्यालयों और कॉलेजों के लिए इंफॉर्मेशन और लाइब्रेरी नेटवर्क है, जिसे इन्फ्लिबनेट कहा जाता है। एक है बिट्सनेट, तो भारत सरकार का बायोटेक्नोलॉजी के लिए जो नेटवर्क डिजाइन किया गया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बायोटेक्नोलॉजी, ये बिट्सनेट कहलाता है, ठीक है, ये पॉइंट याद रखना है। अगला है R A B M net, R का मतलब remote area business message network, तो remote area business message network को कहा जाता है R A B M network. ये सी डॉट द्वारा शुरू किया गया नेटवर्क है। अगला है निकनेट, तो निकनेट हमने पहले भी चर्चा की थी कि नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर जो है, नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर नेटवर्क, जो भारत के राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र ने उपग्रह आधारित निकनेट नामक एक राष्ट्रव्यापी कंप्यूटर संचार नेटवर्क स्थापित किया है। इसके द्वारा सभी राज्य एवं जिला मुख्यालयों को आपस में जोड़ा गया है, ये पॉइंट याद रखेंगे। अगला आपको इसमें कुछ चीजें जैसे इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या है, ये शब्द आपने बहुत सुना होगा, इंटरनेट ऑफ थिंग्स क्या है, तो पहले पूछा जाएगा कि आखिर इस शब्द को किसने दिया है। ऐसे समझ लो, इस शब्द को, हरे कृष्णा निशा, तो इस शब्द को किसने दिया है, शब्द को दिया है केविन एस्टन ने। किसने दिया है? केविन एस्टन द्वारा पहली बार इस्तेमाल किया गया था इंटरनेट ऑफ थिंग्स। उन्होंने कहा था कि इंटरनेट एक ऐसी प्रणाली है जो इंटरनेट सर्वव्यापक सेंसर के माध्यम से भौतिक दुनिया से जोड़ा जा सकता है। भौतिक दुनिया जैसे हम छू देख सकते हैं, तो एक सर्वव्यापक एक ऐसा सेंसर होना चाहिए जिससे हम भौतिक दुनिया से जुड़ जाएं। और एक यह एक ऐसा कंसेप्ट है जो सभी उपकरण जो कि ऑन या ऑफ स्विच चलते हैं उन्हें इंटरनेट के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है। अरे सीधी सी बात है, आपका एसी जो है, आपके फ़ैन लगा है, लाइट आपके घर में लाइट लगी है, ट्यूब लाइट, गीजर है, हीटर है, कूलर है, ये सब चीज़ें इंटरनेट के माध्यम से रन होने लगे हैं। आपके मोबाइल से कनेक्ट हो और चीज़ें रन होने लगे। यही कंसेप्ट कहलाता है इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स, ठीक है? तो internet of things application smart home, smart vehicle, smart device, इन चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है, समझ गए होंगे। भारत ने उन 2014 में इसके लिए अपनी पहली IT नीति का मसौदा तैयार किया था, ये पॉइंट याद रखना है। और 2015 में जब डिजिटल इंडिया की बात कही गई, स्मार्ट सिटी परियोजनाओं की परि, बात कही गई, तो उसमें इन लक्ष्यों को दिमाग में रखा गया और इस नीति को संशोधित करके इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स की यूज़ को बढ़ाने का प्रयास किया गया। सरकार सूचना प्रौद्योगिकी उद्योगों, नास्कॉम और अन्य औद्योगिक सहयोगियों के साथ मिलकर इंक्यूबेशन सेंटर ऑफ़ एक्सलेंस जो है, इसके नाम से इसका प्रस्ताव रखा है, जिसे नेशनल सेंटर ऑफ़ एक्सलेंस नाम दिया गया है, जो इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स के लिए काम करेगा। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश सरकार ने पहली इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स नीति 2016 से 20 को मंजूरी प्रदान की है। प्रश्न पूछा जाएगा, उस राज्य का नाम बताइए, वह कौन सा राज्य पहला है जिसने इंटरनेट ऑफ़ थिंग्स नीति को पहली बार स्वीकृति प्रदान की है? तो वो आंध्र प्रदेश सरकार है दोस्तों, क्योंकि साउथ इंडिया के स्टेट इस चीज में, नेटवर्क के चीज में या टेक्नोलॉजी में थोड़े आगे रहते हैं। ठीक है, दूसरा है नेट न्यूट्रलिटी। तो नेट न्यूट्रलिटी सिद्धांत क्या है? इसका मतलब है कि जो आ, नेट इंटरनेट सेवा प्रदाता कंपनियाँ हैं, इन कंपनियों के व्यवहार में या जो गतिविधियाँ हैं, इन सब का इक्वल बिहेवियर होना चाहिए। नीतियों में बहुत ज्यादा उतार चढ़ाव नहीं होना चाहिए। तो जो आपको एप्लीकेशंस मिलते हैं या जो आप यूजर हैं, जो वेबसाइट प्लेटफॉर्म आपको मिलते हैं, इनमें बहुत ज्यादा भेदभाव डिफरेंस नहीं होना चाहिए। सभी लोगों को लगभग इक्वल तरीके से ये चीजें प्राप्त होनी चाहिए। ठीक है, वर्ष 2019 में इंटरनेट की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए केरल हाईकोर्ट ने फहीमा शिरीन बनाम केरल राज्य के मामले में संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत आने वाले निजता के अधिकार और शिक्षा के अधिकार का एक हिस्सा बनाते हुए इंटरनेट तक पहुँच के अधिकार को मौलिक अधिकार घोषित किया था। तो यदि आपको इंटरनेट तक पहुँचने से कोई रोकता है तो आप आर्टिकल 21 ए में जो है बोल सकते हो कि राइट टू एजुकेशन का हमारा वायोलेशन हो रहा है, क्योंकि इंटरनेट का उपयोग करके हम शिक्षा के उच्च स्तर को प्राप्त करना चाहते हैं। ठीक है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण जो ट्राई है, telecom regulatory authority of India, इसके द्वारा 2016 में, फरवरी 2016 में पहला कदम उठाया गया था और यह तय कर दिया गया था कि जो भी इंटरनेट सेवा प्रदाता हैं या सामग्री प्रदान करते हैं या इंटरनेट पर जो सामग्री के द्वारा भेदभाव करते हैं लोगों में, किसी को प्रोवाइड करते हैं, किसी को नहीं करते, किसी से कम पैसे, किसी से ज्यादा पैसे वसूलते हैं, तो इन सब पर एक प्रकार से कंट्रोल करना, इक्वली ट्रीट करना सबको ट्राई का महत्वपूर्ण काम है। तो जो जियो एयरटेल, वोडाफोन आइडिया, ये जो सिम वगैरह हैं जो सर्विसेज देती हैं, इन सब पर ट्राई निगरानी रखता है कि किसी तरीके से लोगों को मैनिपुलेट ना करें, उनमें डिस्क्रिमिनेशन ना करें, ठीक है। ये पॉइंट याद रखना है। ट्राई किसको काम कंट्रोल करता है? इंटरनेट वाली चीजों को। इसकी स्थापना हुई थी 20 फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को, भारत में ही है ये। इसका जो है नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। पॉइंट याद रखिएगा ये। अब बात कर लेते हैं वेब पेज क्या होता है। पहले समझ लेते हैं वेब ब्राउजर क्या होता है, वेब ब्राउजर में कौन-कौन सी चीजें होती हैं उनको समझ लेते हैं। तो वेब ब्राउजर में पहला चीज होता है वेब पेज। अब समझो वेब पेज क्या होता है प्रिय साथियों। तो वेब पेज इंटरनेट पर उपलब्ध एक एच टी एम एल डॉक्यूमेंट होता है जिसे वेब ब्राउजर द्वारा पढ़ा जाता है। क्रोम पर आपने कुछ भी सर्च किया, होम पेज खुलेगा, उस पर जो भी चीजें आपको दिखेंगी ये क्या कहलाएगा, वेब का पेज कहलाएगा। तो जो जो चीजें आप खोलते जाओगे वो हर एक पेज वेब पेज कहलाता है। फिर आता है वेबसाइट, ठीक है। साइट का मतलब होता है कोई स्थल। तो एक वेबसाइट सार्वजनिक रूप से इंटरनेट पर उपलब्ध वेब पेजों और संबंधित सामग्रियों सामग्रियों का एक संग्रह है। आपने जिस भी क्रोम को खोला, क्रोम को खोलने के बाद आपको कुछ चीजें दिखी और कुछ चीजों में आपने एक लिंक को क्लिक किया, ठीक है, ये लिंक, तो ये लिंक एक्चुअल में क्या है, यही तो वेबसाइट है। इस पर क्लिक करते ही आपको पहला वेब पेज दिखेगा, तो पहले वेब पेज को होम पेज कहेंगे और वो वेब पेज भी है, और ऐसे बहुत सारे वेब पेज होंगे। तो इस साइट पर जो भी डला है ना वो सब क्या हो जाएगा, वेबसाइट कहलाएगा। तो ये वेबसाइट एक प्रकार से वो लिंक होती, ठीक है। मैं बोलता हूँ आज यही किया तो दोस्त बोलते हैं कि वेबसाइट भेजना उसकी, या किस साइट पर देखा था। तो साइट, वेबसाइट मतलब वो पूरा का पूरा वेब पेज और सामग्री का संग्रह कहलाता है, ठीक है, जिसे एक सामान्य डोमेन नेम के नाम से पहचाना जाता है। तो हम कहेंगे कि namo abc की वेबसाइट पर जाओ और वहाँ से आप कोर्स को पढ़ लो, कुछ चीजों को समझ लो। गुड इवनिंग दीपिका सर, आज बिल्कुल तुर्किश एक्टर की तरह लग रहे हो। तुर्किश एक्टर, अच्छा ये गमछा, मुझे लग रहा है आप सांप बोलेंगे कि कांचली जैसा गमछा ओढ़ा हुआ है। खैर धन्यवाद, आपने मेरी लाज रख ली। सर्च इंजन, सर्च इंजन एक ऐसा प्रोग्राम है जो इंटरनेट के असीमित डेटाबेस से यूजर के सवाल को खोजता है। तो क्रोम तो चलाते हो, बाइक तो चलाते हो, बाइक पर बैठ जाते हो, लेकिन बाइक चलती कैसी है, इंजन के द्वारा ना। तो वेबसाइट आप खोलते हो किसी वेब पेज पर, किसी ब्राउजर के द्वारा, लेकिन ब्राउजर किस चीज का यूज करके चलेगा, तो एक सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन होगा। और सर्च इंजन कौन सा है यहाँ पर, जैसे गूगल एक सर्च इंजन है, ठीक है। तो गूगल क्या है, सर्च इंजन है। डक डक गो सर्च इंजन है, अभी समझना। तो सर्च इंजन एग्जाम्पल में हम कह सकते हैं कि गूगल यहाँ पर एक सर्च इंजन होगा जो इन वेबसाइट, इन वेब, वेब ब्राउजर को चलाता है। वेब ब्राउजर पर आपको वेबसाइट मिलती है, उस वेबसाइट में वेब पेज खुलते हैं। I hope this is clear. फिर आता है वेब ब्राउजर। तो वेब ब्राउजर मैंने बताया कि कंप्यूटर प्रोग्राम है जो इंटरनेट पर मौजूद वेब पेज को, वेबसाइट को आप तक पहुंचाता है। For example Chrome.
एक बार और समझ लो, बोर मत होना। देखो, वेब ब्राउज़र क्या है? क्रोम है। तो क्रोम आप किस पर चलाओगे? आपके सर्च इंजन पर। उस सर्च इंजन पर आपने क्रोम चलाया, एक आपको वेबसाइट मिला, आपने वेबसाइट खोला, उस पर वेब पेज मिला। वेब पेज में पहला पेज होम पेज होगा, बाकी अदर पेजेस होंगे। इतनी छोटी सी कहानी है। यहाँ तक किसी को कोई डाउट हो तो पूछ लो। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक पिक्चर क्लियर। सर्च इंजन, तो सर्च इंजन एक ऐसा प्रोग्राम है जो इंटरनेट के असीमित डेटाबेस से यूज़र को सवाल खोजता है। अभी दोपहर की क्लास में या पिछली क्लास में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर जो सर्च इंजन होता है, मतलब क्लाउड मेमोरी में अरबों खरबों जीबी का डेटा सेव है, और ये जो डेटा सेव है ना, यह डेटा एक्चुअल में कहीं पर एक प्रकार से इसका सर्वर बनाया गया है। उस हैवी सर्वर में इसको प्रोटेक्ट करके रखा गया है, जैसे गूगल कंपनी वगैरह करती हैं बहुत सारी कंपनी। तो जैसे ही आप चीजों को खोजते हो ना, तो इतने खरबों डेटा में से आपको क्या चाहिए, उस समुद्र में से बूंद को निकाल कर देने का काम कौन करता है? ये सर्च इंजन करता है। Is that clear और नॉट? जैसे कि एक सर्च इंजन अभी हमने डिस्कस किया, गूगल है। तो गूगल को समझ लो कि 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे में गूगल गूगल की स्थापना हुई थी, कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में। लैरी पेज और सर्जे ब्रिन, ये दो लोग हैं, ये दो नाम हैं जिन्होंने गूगल को एक प्रकार से स्थापना की थी। तो नाम याद रखना कौन, लैरी पेज तो रख ही लेना, दो नाम याद ना हो तो। दूसरा नाम याद रखेंगे आर्की, तो 10 सितंबर 1990 को एलन एमटेज में इसकी स्थापना होती है। बिंग एक महत्वपूर्ण सर्च इंजन है, गूगल ने अभी खरीद लिया है इसको। 3 जून 2009 को इसकी स्थापना हुई थी माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के द्वारा, माइक्रोसॉफ्ट ने बिंग को लॉन्च किया था, ठीक है। उसके बाद में याहू, तो याहू का नाम सुना होगा, ठीक है। ये जो है सनी वाले कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में स्थापना होती है, कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में कब, उन्नीस सौ चौरानवे में। और जेरी यांग और डेविड फ्लो, तो डेविड फ्लो यहाँ पर मुख्य रूप से याद रखना कि जेरी यांग और डेविड फ्लो ने याहू की स्थापना की है। Then Yandex आता है 2002 में, आर्केडी वोलो रसिया में इसकी स्थापना होती है, रूसी है। बेडू आता है चाइना का, जनवरी 2000 में बीजिंग चाइना में इसकी स्थापना होती है, एरिक जू और रॉबिन ली के द्वारा, तो बेडू चाइना का है। आस्क करके एक सर्च इंजन है, कैलिफोर्निया यूएसए में स्थापना हुई थी डेविड बार्थम के द्वारा। डेविड बार्थम ने जून उन्नीस सौ छियानवे में इसकी स्थापना की। उसके बाद में डक डक गो आता है 2008 का, तो गैब्रियल विंगबर्ग का ये एक प्रकार से सर्च इंजन है। और बाकी ये ही आप याद रख लेना बस, इसके अलावा आपको कुछ भी याद नहीं रखना है। एटलीस्ट इस संस्थापक कौन है उनके नाम तो आप याद रख ही लेना, ठीक है। अब क्वेश्चन आएगा कि इंपोर्टेंट वेब ब्राउजर कौन कौन से हैं, तो एक बार गूगल जाके इनकी फोटो वोटो देख के याद रखने की कोशिश कर लेना, वहाँ से भी आपको याद रह सकते हैं। तो वेब ब्राउजर एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो इंटरनेट पर मौजूद वेब पेजों को यूजर्स के लिए ढूंढकर इंसानों की भाषा में अनुवाद करता है, ठीक है। जैसे कि अभी आपको एग्जाम्पल दिया था मैंने कि इंडिया का फर्स्ट, ये पॉइंट याद रख लेना, इंडिया का पहला वेब ब्राउजर कौन सा है, तो इंडिया का पहला वेब ब्राउजर है दोस्तों इपिक।
ठीक, यहाँ पर समझ लो कि वेब ब्राउज़र कौन कौन से हैं। जो आप सबसे चर्चित है गूगल क्रोम, 2 सितंबर 2008 में स्थापना हुई। मोज़ेक उन्नीस सौ तिरानवे में, मोजिला, फायरफॉक्स, सफारी, सफारी जो है एप्पल का है, उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट का है इंटरनेट एक्सप्लोरर, ठीक है, ओपन सोर्स मोजिला और फायरफॉक्स ओपन सोर्स ब्राउज़र है, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट एज ये भी माइक्रोसॉफ्ट का है। Opera, Opera Mini China, Opera Mini जो है 10 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को स्थापित हुआ। यूसी ब्राउज़र चाइना का है और इंडोनेशिया का है, मार्च 24 2017 में स्थापित। मैक्सथॉन चाइना का है। स्लिम ब्राउज़र, टॉर, नेटस्केप, ये नाम याद रखने। एक बार कंफ्यूजन खत्म कर देता हूं, ध्यान तो। सर्च इंजन पूछे तो सर्च इंजन में Archie, Google, Bing, Yahoo, Yandex, Baidu, Ask, DuckDuckGo, AOL dot com, Netscape, ये सब सर्च इंजन है। लेकिन वेब ब्राउज़र पूछे तो आपसे ये याद रखना है, क्योंकि प्रश्न ऐसा ही पूछ लेता है निम्नलिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है या निम्नलिखित में से कौन सा एक वेब ब्राउज़र है, तो तीन सर्च इंजन के बीच में एक वेब ब्राउज़र का नाम आ जाता है। तो Mosaic, Google Chrome, Mozilla Firefox, Firefox, Safari, Internet Explorer, Microsoft Edge, Opera, Slim browser, Maxthon, UC browser, Tor, Netscape, ये सब के सब वेब ब्राउज़र हैं और भारत का पहला वेब ब्राउज़र है एपिक। ठीक है, ये पॉइंट। तुर्की कंट्री के मन की तरह फेशियल फीचर्स हैं आपका, ये कहना चाह रही थी। तुर्की कंट्री के किस तरीके के फेशियल फीचर्स हैं निशा? जैसे तुर्की कंट्री के लोग जैसे फेशियल फीचर्स देते हैं, मतलब अच्छा तुर्की लोग जैसे लगते हैं शकल से, वैसा कहना चाह रहे हैं। ओके, कोई यदि मेरा हमशक्ल आपको दिखा हो तो मुझे फोटो जरूर भेजिएगा। अगला है ईमेल। ईमेल को समझ लो। ईमेल, मेल मतलब एक संदेश और ई मतलब इंटरनेट या इलेक्ट्रॉनिक। तो इलेक्ट्रॉनिक जो मेल होता है उसको हम ईमेल के नाम से जानते हैं। पूरा नाम क्या है इसका? इलेक्ट्रॉनिक मेल है, ये पॉइंट याद रखिएगा। तो यहाँ पर आप समझें कि एक इंटरनेट के माध्यम से किसी कंप्यूटर या अन्य उपकरण से पत्र भेजने का एक तरीका है। कबूतर जा जा जा, पहले प्यार की पहली चिट्ठी साजन को दिया। तो पहले कबूतर उड़ता था, अब जो है टाइप होती है उंगलियाँ, मेल चलता था। मेल के बाद व्हाट्सएप आ गया, व्हाट्सएप का जमाना भी अब लगभग गया, अब चलता है इंस्टाग्राम, स्नैपचैट, इन चीजों पर कबूतर जो है संदेश भेजता है, है ना। दूसरा यहाँ पर याद रखना, दूसरा है इसका क्या पॉइंट है कि एक ईमेल को भेजने के लिए एक ईमेल पते की आवश्यकता होती है जो यूजर नेम और डोमेन नेम से मिलकर बना होता है। जैसे संस्थान को आपको कोई मेल भेजना है तो आप लिखोगे Namo ABC academy at the rate Gmail dot com. तो नमो एबीसी क्या हो गया, अकेडमी एक यूजर नेम है ना, ये पता कहलाएगा क्योंकि at the rate Gmail dot com पूरा का पूरा उसका मेल का पॉइंट है। हॉटमेल की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में हुई, ये पहला सबीर भाटिया द्वारा स्थापित पहला ईमेल सिस्टम है। उन्नीस सौ संतानवे में माइक्रोसॉफ्ट ने खरीदकर आउटलुक में परिवर्तित कर दिया था। याहू जो मेल भेजने वाली कंपनी थी उन्नीस सौ फिर आया जीमेल 2004 में, रेडिफ 2009 में आया, सिफी उन्नीस सौ निन्यानवे में आया। भारत में सबसे ज़्यादा जीमेल का उपयोग किया जाता है ईमेल के रूप में, ये पॉइंट याद रखिएगा, है ना। अगला याद रखो कि 1972 में रे टॉमलिंसन ने पहला ईमेल संदेश भेजा और रे टॉमलिंसन ने ही सर्वप्रथम एट द रेट जो चिन्ह है ना, इसका चयन किया था। कितना बेहतरीन क्वेश्चन बनेगा इस पर, मैं एग्जामिनर होता तो ये क्वेश्चन ज़रूर डालता, आगे बनूँगा तो डालूँगा। 1975 में रे टॉमलिंसन ने पहला ईमेल संदेश भेजा और रे टॉमलिंसन, रे टॉमलिंसन, रे टॉमलिंसन ने ही सबसे पहले एट द रेट चिन्ह का चयन किया था। ये पॉइंट याद रखना है। Ray Tomlinson was the first person who using the at the rate sign. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। 30 अगस्त उन्नीस सौ बयासी को अमेरिका सरकार ने भारतीय अमेरिकी बीए सेवा अय्यादुरई को आधिकारिक रूप से ईमेल की खोज करने वाले के रूप में मान्यता दी थी। तो 30 अगस्त उन्नीस सौ बयासी को अमेरिका की सरकार ने किसको मान्यता दी थी कि इस व्यक्ति ने एक्चुअल में ईमेल की खोज की है? तो भारतीय मूल के जो व्यक्ति थे B A Siva Ayyadurai, B A Siva Ayyadurai, इनको बताया था अमेरिकी सरकार ने कि यही वो व्यक्ति है जिसने एक्चुअल में ईमेल प्रेजेंट किया है दुनिया के सामने। ठीक है, ईमेल और जीमेल में क्या अंतर है? ईमेल एक सुविधा है, इलेक्ट्रॉनिक मेल, और इलेक्ट्रॉनिक मेल ईमेल जो है हम कई प्रकार के जो है साइट से कर सकते हैं, कई प्रकार की कंपनियाँ हैं, जैसे हॉटमेल है, याहू है, जीमेल है, रेडिफ है, सिफी है, ये इन सबके द्वारा ईमेल भेजा जाता है, है ना। तो जीमेल इसका पार्ट है। उसके बाद में याद रखना डार्क वेब क्या है भैया? डार्क वेब, डीप नेट, ये वो चीजें हैं आप जो यूज कर रहे हो ना, वो ऊपर ऊपर यूज कर रहे हो, इसके अंदर जो चीजें हैं, जो इसकी काली दुनिया है, क्योंकि प्रकृति में दो चीजें होती हैं, प्रकाश और अंधकार। तो इंटरनेट पर जो चीजें हम यूज कर रहे हैं वो सब प्रकाश है, लेकिन इसका एक डार्क साइड भी है, एविल साइड भी है, वो क्या है समझो, इसे ही कहते हैं डार्क वेब। तो सरफेस वेब यह इंटरनेट का वह भाग है जिसका हम आमतौर पर दिन प्रतिदिन के कार्यों में प्रयोग करते हैं, ये सरफेस वेब कहलाता है। लेकिन दूसरा इसका अपोजिट होता है डीप वेब। किसी डॉक्यूमेंट तक पहुँचने के लिए उसके यूआरएल एड्रेस पर जाकर लॉग इन करना होगा, जिसके लिए यूजर पासवर्ड का नेम का प्रयोग करना होगा। जीमेल अकाउंट, ब्लॉगिंग वेबसाइट, सरकारी प्रकाशन, अकादमिक डेटाबेस, वैज्ञानिक अनुसंधान आदि ऐसी वेबसाइट होती हैं जो अपनी प्रकृति में वैधानिक हैं, किंतु इनकी पहुँच के लिए एडमिन की अनुमति की आवश्यकता होती है, तो इसे डीप वेब कहते हैं, है ना। लेकिन डार्क वेब क्या होगी? तो डार्क वेब अथवा डार्क नेट इंटरनेट का वह भाग है जिसे आमतौर पर प्रयुक्त किए जाने वाले सर्च इंजन से एक्सेस नहीं किया जा सकता है। आप गूगल से डार्क वेब तक नहीं पहुँच सकते, ये काली दुनिया है, ये मान के चलो, है ना। हैकर्स वगैरह इसका यूज करते हैं। समग्र इंटरनेट का 96% भाग डार्क वेब से निर्मित है, जबकि सतही वेब केवल 4% है। जैसे हम कहते हैं कि ब्रह्मांड में जो आपको चीजें दिखती हैं ना, वो पूरी की पूरी चीजें केवल 3% मटेरियल से बनी है इस ब्रह्मांड के, जो हम देख पा रहे हैं। लेकिन 97% चीजें ऐसी हैं जो हमें नहीं दिखती हैं।
और इस 97 परसेंट भाग का कहते हैं कि ये डार्क मैटर है, जो डार्क मैटर, डार्क एनर्जी है, काली जादू शक्ति मत समझ लेना इसे, ये डार्क मैटर है जिससे पूरे ब्रह्मांड का संतानवे प्रतिशत भाग निर्मित हुआ है और तीन परसेंट भाग से ग्रह, तारे, नक्षत्र, इस धरती के तमाम मनुष्य, ऐसे हज़ारों ग्रह निर्मित हुए हैं। वो केवल इस ब्रह्मांड का तीन परसेंट हिस्सा है। इन्हीं चीज़ों को जैन धर्म में स्यादवाद कहा जाता है या सप्तभंगी ज्ञान कहा जाता है कि जो आपको दिख रहा है उसे आप मानते हो सत्य, और आपको पता है कि कुछ और चीज़ें हैं जिन्हें हम नहीं जानते, लेकिन आप ये नहीं जानते कि इसके अलावा भी बहुत कुछ है जिसके बारे में ये आप ये भी नहीं जानते कि वो है और आप उसके बारे में नहीं जानते। थोड़ा सा टफ पड़ गया होगा। सर एमपीपीएससी का टेस्ट नहीं ले रहे हैं ऑफलाइन। ऑनलाइन हुआ है मैम, ऑफलाइन एग्जीक्यूट नहीं हो पाया है ड्यू टू लेस क्लासरूम्स, जगह कम है तो उस कारण से हम ऑफलाइन तो कंडक्ट नहीं करवा पाए, लेकिन ऑनलाइन चल रहा है। ठीक है, चलो स्पेस नेट क्या है एक बार वो समझ लो इसको। सरफेस वेब वो है जो इंटरनेट का वह भाग जैसे हम और आप दिन भर यूज़ करते हैं। डीप वेब वो है जिस पर आप केवल आईडी वाईडी पासवर्ड, जैसे इसरो की वेबसाइट हो गई, सरकार की वेबसाइट हो गई, इन वेबसाइट पर आप नॉर्मली नहीं जा सकते हो, आपको अंदर घुसने के लिए सरकारी जो है आईडी पासवर्ड चाहिए रहता है, तो गवर्नमेंट उसका यूज़ करती है। लेकिन डार्क वेब वो है जिस जो हमें ऐसे दिखता है कि हमने कहा नल, हैंडपंप देखा है तो हैंडपंप ऊपर दिखता है हमें थोड़ा सा पांच सात फीट, लेकिन अंदर तो सौ फीट तक गया है ना, तो सौ फीट से पानी निकाल कर दे रहा है। आप नल चला रहे हो, नल ऊपर पांच फीट दिख रहा है, लेकिन अंदर वो सौ फीट तक गया है, डेढ़ सौ फीट तक गया है, तो वहां से पानी खींच रहा है, वो पार्ट दिखता है क्या? नहीं दिखता। तो जो नल चला रहे हो, जो पार्ट दिख रहा है वो सरफेस वेव है मित्रों, और जो डेढ़ सौ फीट हैंड पाइप का अंदर गया है जो पाइप, वो डीप वेव है, ऐसे मान के चलो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्पेस नेट इंटरनेट किसे कहते हैं? स्पेस नेट या स्पेस इंटरनेट अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र की प्रमुख निजी कंपनी है स्पेस एक्स, और इसके संस्थापक कौन है आप समझ गए होंगे, कमेंट करके बताओ। स्पेस एक्स के संस्थापक कौन है? टेस्ला वेस्ला कंपनी किसकी है? इलॉन मस्क की। ठीक, तो याद रखेंगे कि स्पेस नेट करके एक परियोजना है, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में प्रमुख निजी कंपनी स्पेस एक्स ने स्पेस इंटरनेट की सुविधा मुहैया कराने के लिए 60 सैटेलाइटों का एक समूह लो अर्थ ऑर्बिट में, मतलब निम्न भूकक्षा में स्थापित किया है। इस परियोजना का नाम है स्टार लिंक नेटवर्क। अर्थात ये कंपनी चाहती है कि 2020 तक यूएसए तथा कनाडा में स्पेस इंटरनेट की सुविधा देना प्रारंभ कर देगी। अरे अंतरिक्ष में भी आप नेट का यूज कर सको, धरती पर तो कर ही रहे हो, लेकिन जो लोग ऊपर जा रहे हैं ना वो लोग भी नेट का यूज कर सकें, तो इसके लिए स्पेस नेट।
धरती पर जो नेट यूज़ कर रहे हैं अर्थ नेट मान लो, स्पेस में जो हम नेट का यूज़ करेंगे उसे स्पेस नेट कहेंगे। ये 2030 तक का इनका प्रोजेक्ट था, इसे स्टार लिंक प्रोजेक्ट। देखो धरती के आसपास कितने उपग्रह तैर रहे हैं, ठीक है, लाखों की संख्या में। आगे बात करते हैं, वर्ष 2021 तक इसका लक्ष्य पूरी पृथ्वी पर कम कीमत में नॉन स्टॉप स्पेस इंटरनेट की सुविधा प्रदान करना है। इस परियोजना के पहले चरण में 12,000 सैटेलाइटों को निम्न भूकक्षा में स्थापित किया जाएगा। इसके बाद दूसरे चरण में 30,000 सैटेलाइट भी इसी कक्षा में स्थापित किए जाएँगे। तो अभी हमको जो सर्विसेज मिल रही है ना, उन सर्विसेज को और तेज करने के लिए भी इस परियोजना का प्रयोग किया जाएगा। दूर दराज के इलाके जहाँ भूमि उबड़ खाबड़ हो, टावर तथा केबल लगाना संभव न हो। देखो अब हमारे यहाँ क्या होता है, टावर टावर लगाए जाते हैं ना इंटरनेट के लिए। जिन जिन क्षेत्रों में टावर पास होते हैं वहाँ ज्यादा नेटवर्क मिलता है। ये परियोजना आ गई तो हमें पूरे क्षेत्र में इंटरनेट इजीली मिलने लगेगा, है ना। या हमारा कोई इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, वहां भी हम नेटवर्क यूज कर सकते हैं इस तरीके से। भारत के किसी भी कोने में हम कह रहे हैं कि अरे यहाँ नेटवर्क नहीं मिल रहा, छत पे चले जाओ, छत पे नहीं मिल रहा पेड़ पर चढ़ जाओ, तो पहाड़ों पर आप घूम रहे हो, जंगल में नेटवर्क नहीं मिल रहा। ये प्रोजेक्ट सफल हुआ तो धरती के कोने कोने में इक्वल नेटवर्क मिलेगा आपको। ये पॉइंट आपको याद रखना है। इलॉन मस्क, बिल्कुल सही कहा आप सभी ने, बहुत बहुत बढ़िया। चलो ध्यान से देख लो, ये होती है कोएक्सियल केबल, ये होती है अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर, ये होती है फाइबर ऑप्टिक, इनका इंटरनेट में यूज किया जाता है। क्वेश्चन आया है इंटरनेट के जन्मदाता कौन है, तो आंसर है रे टॉमलिंसन। ईमेल के जन्मदाता कौन है, सॉरी ईमेल के जन्मदाता है रे टॉमलिंसन, जिन्होंने पहली बार एट the rate sign का यूज किया था इसके लिए। उसके बाद में इंटरनेट में प्रयुक्त डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या है, तो वर्ल्ड वाइड वेब है। उन्नीस सौ नवासी में टिम बर्नर्स ली ने इसका आ, एक प्रकार से खोज की थी या जन्मदाता कहा जाता है। वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कारक हैं टिम बर्नर्स ली। अगला क्वेश्चन ऐसा बनेगा, इंटरनेट पर विश्व का प्रथम उपन्यास का नाम बताइए, तो इसका प्रथम उपन्यास है राइडिंग द बुलेट. याद रखना पहला उपन्यास कौन सा है इंटरनेट पर, राइडिंग द बुलेट. रट लेना इन चीजों को, कुछ एक्स्ट्रा चीज मैं आपको एमसीक्यू में डाल कर दे रहा हूं जो हम कंसेप्ट में नहीं डालते हैं। अगला है देश का प्रथम साइबर अपराध पुलिस स्टेशन कहाँ है, तो भारत का पहला साइबर अपराध पुलिस स्टेशन बेंगलुरु कर्नाटक में है। अगला याद रखना एचटीटीपी का पूरा फॉर्म क्या है, तो एचटीटीपी का है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, है ना, और एचटीटीपीएस का hyper text transfer protocol secured है। ये दो चीजें हमने समझी थी। उसके बाद में प्रोटोकॉल क्या होता है, तो इंटरनेट पर सूचनाओं को भेजने के लिए नियमों का समूह प्रोटोकॉल है दोस्तों। आफ्टर then TCP का पूरा नाम क्या है, तो ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल होता है इसका पूरा फॉर्म। उसके बाद में आईएसपी का पूरा नाम क्या है, तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर आईएसपी होता है। उसके बाद में जो है वेबसाइट के पहले पेज को क्या कहते हैं, तो होम पेज कहा जाता है साथियों। माइक्रोसॉफ्ट द्वारा बनाया गया सर्च इंजन कौन सा है, तो यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट द्वारा ना गूगल ना याहू ना एक्सप्लोरर, इनमें से कोई सा नहीं बनाया गया। कमेंट करके बताओ माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा कौन सा सर्च इंजन बनाया गया, जल्दी कमेंट करो।
Then इनमें से कौन सा एक इंटरनेट नेटवर्क है? तो MAN, LAN, WAN, W P W P N सब के सब इंटरनेट नेटवर्क हैं, अभी हमने डिस्कस किए थे। एफटीपी क्या है? तो फ़ाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है, जिसमें फ़ोटो वीडियोस भेजी जाती हैं, उनसे संबंधित नियम कानून। ईमेल का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक मेल, इलेक्ट्रॉनिक मेल, ना कि इलेक्ट्रिकल मेल, इलेक्ट्रॉनिक मेल है, याद रखेंगे, ठीक है। निम्न में से व्यापारिक डोमेन कौन सा है जिसे व्यापार के लिए उपयोग किया जाता है? तो व्यापार मतलब कॉमर्स, कमर्शियल, तो डॉट कॉम कमर्शियल, यूके जो है यूनाइटेड किंगडम का है, एडुकेशन का, एडू नेट का, नेटवर्क कॉम का कमर्शियल, ये पॉइंट याद रखना है, ठीक है। मिलिट्री का मिल बताया था, गवर्नमेंट का डॉट जीओ भी बताया था, ऐसे याद रखेंगे। इनमें से कौन से आईपी एड्रेस रोज नहीं बदले जा सकते हैं? तो स्टैटिक आईपी एड्रेस रोज नहीं बदले जा सकते हैं, डायनामिक बदल सकते हैं, याद रखेंगे। इंटरनेट की खोज किस प्रकार हुई थी, इसके पहले वाली वीडियो देख लो मित्र, जो आज मैंने दोपहर में रिकॉर्ड की थी, उसको पढ़ लेना, इंटरनेट का पता चल जाएगा। इंटरनेट गूगल क्रोम क्या है? तो एक सर्च इंजन नहीं है, गूगल सर्च इंजन है और ब्राउजर है गूगल क्रोम। गूगल के निर्माणकर्ता कौन है? तो बताया था लैरी पेज और सर्जी ब्रिन इसके निर्माणकर्ता हैं। जीमेल से आप, आप मेल भेजने के लिए किस फ़ंक्शन का चयन करते हैं? तो कंपोज करते हैं हम, वहाँ पर एक फ़ंक्शन आता है। अटैचमेंट मतलब कोई उसमें पीडीएफ या फ़ाइल फ़ोटो अटैच करनी है तो अटैचमेंट का यूज़ करते हैं। तो ये सारी चीजें। वेबसाइट बनाने के लिए अनिवार्य रूप से उपयोग की जाने वाली लैंग्वेज इनमें से कौन सी है? बताया था H T M L, hyper text markup language का यूज़ किया जाता है। आज के लिए इतना ही, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा और है, पाँच सात दिन की मेहनत और है, हिम्मत मत हारना, लगे रहना, डटे रहना। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आप तक मैक्सिमम चीजें पहुँचाने की, ठीक है। परसों मिलेंगे, कल मुझे बाहर जाना है, परसों हम मिलेंगे, क्लास कंटिन्यू करेंगे, यूनिट नाइन में कंप्लीट कराकर छोड़ूँगा। इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें कराऊँगा। सभी को शुभरात्रि।